देखिए, आप जब भी पढ़ेंगे, ठीक है, मैं आपको एक पैराग्राफ यहाँ पे लेता हूँ और शॉर्ट नोट्स यहाँ पर आपको जैसे बनाने हैं तो आप यही वाला टॉपिक लेते हैं, ठीक है। शॉर्ट नोट्स कैसे बनाएं इसको समझ लीजिए, की पॉइंट्स क्या होंगे इसको नोट कर लीजिएगा। और जब भी आगे का कोई भी लेक्चर सीरीज होगी, किसी भी टॉपिक को आप पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी या कुछ भी आप पढ़ रहे हैं, तो आपको वो चीज़ें शॉर्ट नोट्स के रूप में कैसे डेवलप करनी है वो ध्यान रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल, कभी भी शॉर्ट नोट्स को फर्स्ट रीडिंग में मत बनाइए, पहला की पॉइंट ध्यान रखिए। अर्थात ये पढ़ लिया और कहा कि लिखना शुरू करें। वाई? सबसे पहला जो काम होना चाहिए आपको, जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं उसको समझना। समझ में आने से काम आपका बहुत आसान हो जाता है। रीजन, क्योंकि जो चीजें आपको समझ में आ जाती हैं, आपका जो माइंड समझ में आ जाता है, आप उन चीजों के साथ उसे विजुलाइज सिर्फ कर सकते हो और उसे आसानी से बता भी सकते हो। इसलिए हमें उन चीजों पर फोकस करना चाहिए कि जो हमें भूलने वाली है। जैसे कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट है रेपो रेट क्या है, जैसे कि मैं पूछ लूं जीव विज्ञान क्या है, तो आपको जीव विज्ञान जीवधारियों का अध्ययन है, ये तो पता होगा ना। अब इसके लिखने के लिए जरूरी नहीं होगा कि यहाँ जीवधारियों का अध्ययन जीव विज्ञान है, लेकिन क्या होगा फर्स्ट रीडिंग के बाद यार लिख लेते हैं जीव विज्ञान जीवधारियों का अध्ययन, ये भी डाल दिया आपने, जबकि जरूरत नहीं है। कुछ चीजें समझने वाली हैं कि हमें नहीं लिखनी है, लेकिन भूल क्या सकते हो। अब जैसे यहां पर डिफ्लेक्ट होगा, इस वाले को छोड़ते हैं, यहां पे देखते हैं, ये दो चीजें हैं, एक तरफ मोनेरा है, एक तरफ प्रोटिस्टा है, ठीक है। अब मोनेरा प्रोटिस्टा में देखें तो आपको कुछ एक जैसी चीजें दिखेंगी, एक में लिखा होगा यूकैरियोटिक, एक में प्रोकैरियोटिक। यहां पे कंफ्यूजन माइंड में आ सकता है, आएगा कोई अभी नहीं आएगा, लेकिन कुछ टाइम के बाद अगर मैं आपसे पूछ लूंगा तो हो सकता है यार पढ़ा तो था, यूकैरियोटिक भी आपके दिमाग में होगा, प्रोकैरियोटिक भी होगा, मोनेरा भी होगा, प्रोटिस्टा भी होगा, लेकिन कौन कौन सा था इसमें कंफ्यूज हो गए। तो यहां पे क्या करना है, अब आपको यहां पर की पॉइंट्स क्या लिखने हैं। मोनेरा है, अब ये पॉइंट्स नहीं लिखना है कि इस जगत से संबंधित जीवों में आपको क्या लिखना है, केंद्रक विहीन। मोनेरा के आगे डैश लगाया, पॉइंट लिखा, केंद्रक विहीन, ठीक है। दूसरी क्या चीज, कैसी कोशिका है, तो प्रोकैरियोटिक, ये नोट करना है। फिर आपको क्या लिखना है कि यहां पर अनुवांशिक पदार्थ होता है। उसके बाद क्या लिखना है, ये केंद्रक यहां पे देखिए कोशाद्रव्य से पृथक नहीं होता है, और एक एग्जाम्पल हमने लिख लिया। अर्थात की पॉइंट्स क्या हैं। अब मैं आपसे पूछूं तो आप आराम से बता सकते हैं, बिना देखे बता दोगे अगर ये चार लाइन आपके पास है। क्या मोनेरा इन जीवों से संबंधित क्या होता है, इसमें केंद्रक विहीन होते हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं, कोशाद्रव्य से विभाजन नहीं होता क्योंकि केंद्रक नहीं होता है, और इसमें एग्जाम्पल के रूप में यहां पर देखे जाए तो इसमें जीवाणु होते हैं और साथ साथ नीलहरित शैवाल। आप उसको पैराग्राफ में लिख भी सकते हो, लिख सकते हो, क्यों? क्योंकि की पॉइंट आपको चाहिए लिखने के लिए। बाकी उसमें आगे पीछे क्या जोड़ना है, इतनी भाषा आती है हमें कि हम क्या क्या लिखना है उसमें, आती कि नहीं आती हमें, लेकिन वो अगर स्टैट ही भूल गए, वो की पॉइंट्स ही भूल गए, तो आपको बाकी कितनी भी चीजें आती होंगी आप नहीं लिख सकते हो।
तो हमें शॉर्ट पॉइंट्स में क्या होते हैं, सिर्फ की पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए पर्टिकुलर किसी भी टॉपिक के बारे में। इसी तरीके से प्रोटिस्टा के बारे में लिखना होगा तो आप क्या लिखेंगे इसमें? जीव कैसा है? एक कोशिकी है। केंद्रक होता है या नहीं होता है? होता है, तो हमने के लिया विकसित केंद्रक। कोशिका कैसी है? यूकैरियोटिक है। एग्जाम्पल कौन से हैं? अमीबा यूग्लिना है। बस। फिर उसको आपको अगर मैं कहूं कि हाँ लिख के दिखाओ तो आप लिख दोगे आराम से, लेकिन वो फैक्ट आपको पता होने चाहिए। अब इसी को मैं दूसरे तरीके से पूछूं, मैं ये ना पूछूं कि मोनेरा और प्रोटिस्टा क्या है, मैं ये कह दूं कि आप अच्छा ये बताइए मोनेरा और प्रोटिस्टा में अंतर क्या होता है, तो भी आप बता सकते हैं। एक में केंद्रक होता है, दूसरे में नहीं होता। किसमें होता है? देखा जाए तो मोनेरा में आपको केंद्रक नहीं होता, प्रोटिस्टा में होता है। कोशिकाएं कैसी हैं? एक यूकैरियोटिक, एक प्रोकैरियोटिक। यूकैरियोटिक कौन सी है? ठीक है, एग्जाम्पल में कह दूं एक एक बता दो, नीचे आप वहां पर दोनों को लिख दोगे, आसान हो जाएगा। बस फैक्ट हमें याद रखना है। पूरा का पूरा चार शब्दों में आपने मोनेरा और प्रोटिस्टा क्लियर कर लिया। आपको आठ लाइन लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको क्या करना है, आठ शब्द लिखने पड़ेंगे। तो आठ लाइन से आठ शब्द अगर आ जाते हैं तो ऐसी अस्सी लाइन से हो सकता है सिर्फ अस्सी शब्द, और वो अस्सी शब्द आपके आधे पेज में आ जाते हैं, क्योंकि एक पेज में हम कम से कम एक सौ बीस शब्द आराम से लिख सकते हैं। तो मतलब आपका कंटेंट ऐसे इतना ये कम हो जाएगा शॉर्ट नोट्स कि सौ का पेज जो होगा वो शायद बीस से तीस पेज में आपका कंटेंट। अब फिर आपको उसको रिवीजन करना हो तो एक व्यक्ति जो सौ पेज का रिवीजन लेके बैठा होगा और आप भी उसके साथ बीस पेज का रिवीजन लेके बैठे होगे, वो जब तक एक बार खत्म करेगा आप चार बार खत्म करके बैठ जाओगे। और फिर मैं आपको दे दूं एक क्वेश्चन पेपर, ये लीजिए सॉल्व करिए, आप नाइंटी परसेंट से ज्यादा क्वेश्चन सही कर दोगे, और वो हो सकता है आपको पचास भी ना क्रॉस कर पाए। पचास तो बहुत ज्यादा हो गया, शायद वो भी ना हो। तो आपको जो शॉर्ट नोट्स बनाने हैं उन चीजों में ध्यान रखना है। हमेशा ध्यान रखें, पहली चीजों को पढ़ें फर्स्ट ऑफ ऑल, हमेशा चीजों को सबसे पहले क्या करना है शॉर्ट नोट्स में पढ़ें, सबसे पहला काम। पहला स्टेप है कोई भी टॉपिक है आप उसे पढ़ें एक बार। दूसरी चीज होती है चीजों को समझना, पढ़ें और समझें। पेन को क्या करना है उस टाइम पे, आप अगर बुक्स पढ़ रहे हैं तो आपके पास हाईलाइटर होगा, हाईलाइटर का यूज करें। और जब पढ़ते समय फर्स्ट टाइम में एक चीज और, हाईलाइट नहीं करना है, नहीं तो पूरी पेज पूरी लाइन ऊपर से नीचे तक लगेगा सब इंपॉर्टेंट है। इतना होता नहीं है। ऐसा हो तो पूरी पूरी किताब रटना रट्टा मारना पड़ जाए, तो ऐसा भी नहीं होता है, पूरी लाइनें इंपॉर्टेंट नहीं होती। हाँ, कुछ लाइनें इंपॉर्टेंट होती हैं, उन बीस लाइनों के बीच कोई एक या दो लाइन या चार लाइन आपको इंपॉर्टेंट मिलेंगी।
लेकिन वो कब आपको पता चलेगा? जब आप उसको पहले बार एक से दसवीं या बीसवीं लाइन तक पूरा पढ़ लोगे, ठीक है। और जब आप दोबारा उसको पढ़ने जाओगे तब आपको वहां पर फिर डिफरेंट दिखने लगेगा, यार ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं, ये इतनी नहीं। और जब आप उसको दोबारा के बाद आप तीसरी बार जब शॉर्ट नोट्स लेकर बैठोगे और फिर लिखना शुरू करोगे, तब आप उसमें भी छांट दोगे चीज़ों को कि यार ये इतना नहीं, बस इतना लिख लेते हैं। तो क्या करना है, सबसे पहले चीज़ों को पढ़ना है। दूसरी बात, अगर कॉन्सेप्ट बेसिस हैं चीज़ें तो समझना है। जैसे हमने कहा साइंस में है, ज्योग्राफी में है, तो वहां पर अगर कोई चीज़ आती है आपको तो क्या करेंगे, पहले समझना है किसका मतलब क्या होता है, विजुलाइज करना है। विजुलाइज क्या करेंगे, कोई ना कोई एग्जाम्पल, एग्जाम्पल कोशिश करें कि आपको ऐसा हो जो आपको याद रह सके, या फिर करंट ओरिएंटेड काफ़ी याद रहते हैं चीज़ें, क्योंकि करंट जो चीज़ें होती हैं वो चर्चा में भी बनी रहती हैं। आए दिन आज थोड़ी सी इसकी न्यूज़ आई तो कल दो चार दिन बाद फिर उसकी न्यूज़ रिपीट हो जाती है, तो करंट की चीज़ें हमेशा माइंड में रहती हैं। तो जब करंट आप पढ़ते हो बार बार तो वो चीज़ें ऑटोमेटिक यहाँ पर भी याद आ जाती हैं, ठीक है। तो करंट को हमेशा यहाँ पे विजुलाइज करिए, और विजुलाइजेशन और समझना हो गया तो फिर तीसरे स्टेप में आइए यहाँ पर अपने शॉर्ट्स नोट्स में। शॉर्ट नोट्स में एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप जब बनाने जाएंगे तो आपको हमेशा की पॉइंट्स यहाँ पर बनाने हैं, पैराग्राफ नहीं होंगे, ठीक है। पैराग्राफ नहीं होंगी, पूरी पूरी लाइन भी किसी चीज़ को उतारनी नहीं है। उसमें क्या करना है, उस लाइन का, उस पैराग्राफ के जो की पॉइंट्स हैं, की वर्ड हैं, आपको क्या करने हैं, सिर्फ उन्हें वहां पर नोट करने हैं। और इन की पॉइंट्स में थोड़ी सी दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखना है, उसको हम कहते हैं कि एक क्रमबद्धता की स्थिति को लेकर क्रमबद्ध होना चाहिए शुरू से लास्ट तक, पॉइंट्स टू पॉइंट्स चीज़ें जो आपको इंटरकनेक्ट करने में आसान हो। ऐसा नहीं कि एक पेज का लिखा है, एक हेडिंग में एक ही पॉइंट लिखा, दूसरे पेज में एक पॉइंट, तो फिर वो क्या होता है, वो याद कम होती हैं। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स वहां पर आपको जब लिख रहे होंगे जो इंपॉर्टेंट लगे, उनमें सीक्वेंस वाइज सीक्वेंस होनी चाहिए चीज़ों को। जब सीक्वेंस होता है, क्रमबद्ध होता है, तो आपको जैसे मैंने अभी कहा चार पॉइंट मैंने आपको बताए, फिर उसको मैंने पूरे पैराग्राफ में वहां पर रिलेट कर दिया, ठीक है। तो आपको ऐसे ही ध्यान रखना है कि वहां पर सीक्वेंस बनाने हैं, चीजों को क्रमबद्ध आपके जो पॉइंट्स होंगे उनको एक एक करके इसमें यहां पर पॉइंट आउट करते चलना है, उनको लिखते चलना है। और तीसरा जो काम यहां पर करना है, की पॉइंट्स बनाने और क्रमबद्ध तरीके से लिखने के पश्चात वापस से रिवाइज करना है। आप इसको बनाने के बाद रख कर भूल नहीं जाना है, क्योंकि जो आपने लिखा है वो आपको उसी समय उसको समराइज करना है। समराइज जब आप एक बार उसे कर दोगे तो माइंड में चीजें बैठ जाती हैं, या रख के भूल नहीं जाना है। इसलिए डेली उतना ही शॉर्ट नोट्स बनाइएगा जितना कि आप इतना समय निकाल सकें कि उसको वापस से समराइज कर सकें। लिखते लिखते इतनी देर तक मत लिखे जाइए कि यार अब बहुत हो गया, आप कल करेंगे।
इसलिए यहाँ पर पढ़ना, समझना, शॉर्ट नोट्स बनाना और समराइज करना, ये चार चीज़ आप वहाँ पर आपको इतने टाइम के लिए मैनेज करना। अगर एक घंटे पढ़ने बैठते हो तो एक घंटे में पढ़ना और समझने के लिए आप आधे घंटे निकाल लो, उसके बाद अगले पंद्रह से बीस मिनट आप लिखो और उसके बाद दस से पाँच से दस मिनट उसको समराइज करो। एक घंटे का यूज कैसे करना है? एक घंटा भी अगर आप कोई भी टॉपिक पढ़ने बैठो तो वहां पर तीस मिनट, पहला तीस मिनट क्या होगा, सिर्फ आप यहां पर उसे पढ़ेंगे प्लस समझेंगे, रीड एंड अंडरस्टैंड। उसके बाद अगले पंद्रह से बीस मिनट आप उसे राइट करेंगे, लिखेंगे, और लिखेंगे तो सिर्फ की पॉइंट लिखेंगे, और उसके बाद पाँच से दस मिनट में आप उसे समराइज करेंगे, अर्थात वापस से रिवीजन करेंगे, याद करेंगे। और यही रहेगा आपके शॉर्ट नोट्स बनाने की पद्धति, कॉन्सेप्ट, टाइम का यूज करना। ठीक है, आपको अपना एक घंटा कैसे मिनिमाइज करना है, कैसे मोस्ट यूजफुल बनाना है, उसके लिए आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। हर एक मिनट का, हर एक समय का आपको अच्छे तरीके से उसको यूटिलाइज करना आना चाहिए। ठीक है, तीस मिनट, पहला तीस मिनट लिखना है लिख लो, मैं बोल रहा हूं। पहला तीस मिनट पढ़ना और समझना, पढ़ना और समझना। नेक्स्ट पंद्रह से बीस minute key points, short notes create करना। लास्ट के पांच से दस मिनट समराइज करना, याद करना, रिवीजन करना। ठीक है, और अगर आप ये काम करके आएंगे तो अगले दिन मैं आपसे कैसा भी क्वेश्चन पूछूं, सब कहेंगे सर मुझसे पूछिए। वो उस दिन ये नहीं होगा कि बस सर मेरी तरफ ना देख लें, वो कॉपी की तरफ पलटता रह जाए, बस सर मुझे ना बोलें, तो ये वाला काम खत्म हो जाएगा। उस दिन सर आप देखोगे मुझे, हाँ सर मेरी तरफ देखिए आप और मुझसे पूछिए, और एक नहीं सारे क्वेश्चन मुझसे पूछिए, क्योंकि वो कॉन्फिडेंस आपके अंदर रहेगा कि हाँ मैं पढ़ के आया हूँ। वो कॉलेज वाला नहीं होता कि सर आप कुछ पूछ ना लें, और कुछ पूछ लेंगे और आता नहीं होगा तो खड़ा कर देंगे और कहेंगे क्लास से बाहर जाओ और मुर्गा बन जाओ, तो वो वाला काम नहीं रहेगा। तो कॉन्फिडेंस जो बिल्डअप होगा ना, नॉलेज से होता है, और नॉलेज अगर आपका है तो समय के यूज से है और सही तरीके से। ठीक है, तो ये काम आप सबको करना है और कल ये सब चीज़ें हम देखेंगे।
फैक्ट भी लिखना है उसमें। फैक्ट भी लिखना है वन लाइन।